इसमें हम आपको सबसे पहले बताएंगे कुश्चन नमबर सात्मा सात्मा के बाद हम आपको छठमा भी बताएंगे सभी बच्चे जल्दी से कलास को सेयर कर दो अपने वर्टसअप ग्रूप में फेस्बूक ट्विटर इंस्टाग्राम खाचा पाचा जहां भी जो भी चलाते हो हर जगा भेज़ दो तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है एकदम मस्त चल रहा है एकदम चलो बिलकूल बिलकूल ठीक है तो बच्चों सभी किताब लिए हो ना NCRT वाली भी यह देखो बीना किताब के कुछ होता नहीं है वो ऐसे जैसे तुम बराती जा रहे हो दुलाहा गरी छोड़ दो चल भी पड़ी तो नहीं आएगी तो किताब लेकर बैठा करो चलो सुनो कि कहरा कि एक ऐसी तीन संख्याएं लिखिये जिनके दसंबलों परसार अनौसानी अनावर्ती हों ऐसी तीन संख्याएं लिखिये जिनके दसंबलों परसार मतलब आपको थ्री नंबर ऐसे लिखना है जिनक decimal expansion non-terminating and non-repeating हो non-terminating and non-repeating का बच्चा जो English है बड़ी खतरनाक है पता है कैसे है इसकी English non-terminating and non-repeating की जो मतलब हिंदी है हिंदी इसकी है अनोसानी अनावर्ती ठीक है तो समझो यहाँ पर जैसे कोई भी नंबर को अगर हम भाग देते हैं उसमें से मैं तीनों लिख दे रहा हूँ आप दिमाग लगा लो एक अंडरूर्ट दो हो जाएगा एक अंडरूर्ट तीन हो जाएगा और एक और का हो जाएगा भाई पाई कमान भी ऐसे होता है इनका जो दसंबलों परसार है आप करोगे तो वो तो सांत नहीं आएंगे कुछ समझ भा रहे हो कि नहीं अभी मैं सुरूर्व नहीं करा हूँ पढ़ाने अभी तो तुम हंडरेट पूरा करोगे तब मैं सुरूर्व करूंगा अभी तो मैं आपको एक डेम हो दिखा रहा हूँ ट्रेलर है अभी ये मूवी तो वांकी ही है चलो कुष्टन सभी पढ़ लिए किताब लिए हो पहले ये बताओ अर्बिंदजी गुडिबिंग टीपी गुडिबिंग इस्मिर्थी बिद्यार्थी गुडिबिंग अभी गुडिबिंग जैसरी सबको गुडिबिंग इसलिए नहीं चल रहा है तो सभी बच्चे जल्दी से फटाफट सेयर कर दो भई हंड्रेट पूरा करो उसके बाद हम लोग सुरू करते हैं स्टाटिंग में हम लोग इसलिये करते है पत्द स मिनट की बच्चे आप लोग सेयर करते हो बच्चे आते हैं हंंड्रेट प्रफलस हो जाते हैं तो फिर हम लोग पढ़ते हैं तब तक मैं कुश्चन लिख देता हूं जब तक बच्चे आए ऐसी तीन संख्याय लिखिए जिनके दस हम लोग पर सार थोड़ा सा इंतजार कर लो आप लोग बच्चे आने दो पहले जो मिनिट इंतजार कर लो बस और इंतजार ना करो अप लोग जिससे बच्चे जूड़े नहीं तो इंतजार करते रहों कि आपके पास अगर एक दूतीन मुबाइल है न समय चला लो जिनके दस हम लोग पर सार जिनके दस हम लोग उतर दिख रहा है तो का है मौका छोड़े हैं दस हम लोग पर सार अनवसानी अना वर्ति हूं अनवसानी अना वर्ति हूं देखिए अब मुझे लगता है कि बच्चे आ गए हैं अभी कुछ और बच्चे हैं प्रिया पटेल हां कमेंट आ रहा तुमारा ठीक है सुर्जीत कुमार सबका कमेंट आ रहा है वह यह सभी बच्चे अपने वाट्साप स्टेटस में कलास की लिंक को लगा दीजिए जैसे तुम प्यार मोहब्बत वाले नगमें लगाते हो ना वसे इसको भी लगा दो कुछ बच्चों को फाइदा हो जाएगा बाला हो जाएगा किसी का चलो मिनाक्षी साहू गुड इबनिंग जिब्यांस राजपूत जी गुड इबनिंग कि फटाफट शेर करो तुरं दबाके शेयर करो हंडेड़ पूरा करो पर इस्टार्ट करो नहीं करो एक लप 어टा मा रहेgenी आब थोड़े से और बच्चे हैं जो बच्चे नहीं की है फटाफट सेयर करदें सेसन को लाइक कर दें बस हम सुरू करें हमें थोड़ा सा तोक लगी एक हम खड़े हो के यां भासड़ दे तो हमारे माननिये प्रदानमंत्री जी देते हैं पिछले साथ साल से दे रहे हैं हम थोड़ी भासड़ देने वाले चलो आप भाईयों और बहनों कहके हम नहीं बोलने वाले हैं कि कमज रहो ना जो बच्चे सेयर करने गए हैं वह आई रहे होंगे जैसे आएंगे वैसे पूरा हो जाएगी संख्या मुझे पता है तुबम कमेंट आ रहा बच्चा रभी राज बोल रहे हैं सीदी पर पढ़ा हो अच्छा लगता बेटा अच्छा तो बहुत कुछ लगता जिन्दगी में जो अच्छा लगता है जरूरी नहीं हो हमारे लिए अच्छा ही हो इसलिए जो अच्छा लागे उससे दूर रहू हू अगर तुम्हें पढ़ना है तो फटा फट सेर कर दो अब अब जार कर रहें किसी के आने का यह अब जल्दी से सेर करो सभी बच्चे अपने वाट्टसप ग्रूप में हर जगा सेर करो फटा फट्ट जिनका वीडियो नहीं चल रहा है इस दी गई लिंक पर किलिक करें तुरंट चलेगा जिनका वीडियो नहीं चल रहा है उनको देखो मैं लिंक बेज़े देता हूं जो आ गए हैं वो नहीं जाएंगे सिर्फ सेर करने जाएंगे बस तुरंट आएंगे अब हम एक मिनट और और रुकने वाले हैं क्लास शुरू हो रही टाइम हो चुका है बच्चा क्योंकि दस मिनट लगता है लोगों को नोटिफिकेशन मिलने में अगर आपका नहीं चल रहा था तो देखो आब आपका चलेगा अजया चौधरी सिवं चलो बच्चा फिर अजया बच्चे लगभग जुड़ गये हैं पूरा हो गये हैं बाई जो बातचीत करेंगे पहले समझ लें उन्हें हम ब्लाक कर देंगे बीना कुछ बोले अगर तुम्हें पढ़ना है तो ठीक है अगर किसी जुगाड के लिए हो तो बेटा यहां फिर निकल लो तुम नहीं बहुत मार पढ़ेगी समझ रहो ना जिनको पढ़ना सिर्फ वही रुकेंगे बाकि निकल लो तुरंद कल ले फि निकल लो सिर्फ पढ़ने वाले रुकेंगे बस हलो काचल कैसी हो पूजा तुम कैसी हो तो हम लाते लात हमारेंगे जान लो अगर इसा किया तो समझ रहो ना थोड़ा सा बुरा लग रहा होगा सुनके लेकिन तुम समझ रहो चलो तो बच्चे जुड़ गए हैं फिर सुरू करते हैं आज की क्लास गुड इबनिंग इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी मैरा आज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने फरिवार पी वी आरे स्टेडी में तो बच्चों कलास नाइन थी की आपकी मैथमेटिक्स की लाइब चल रही थी जिसमें आप लोगों ने अभी तक 5 कलासे पढ़ लिया है और चाटवी कलास आज आप पढ़ेंगे चाटवी कलास में हम पढ़ेंगे एकसरसाइज नंबर एकसरसाइज नंबर कौन सा 1.3 कुश्चन नंबर 7 ठीक है 1.3 का कुश्चन नंबर 7 अगर आपके पास NCRT किताब है तो चाहे आप CBSC बोर्ड के हैं UP बोर्ड है विहार बोर्ड MP बोर्ड राजस्थान बोर्ड हरियाना बोर्ड केरल करनाटक कोई भी आ भारत देश में तो सबके लिए यह इंपॉर्टेंट है यह आपकी किताब में है आपके सिलेबस में है अगर आपकी कोई राज जी की NCRT नहीं है तो आप में यह कुश्चन होगा लेकिन थोड़ा सा आपका चैप्टर या फिर आपका एकसरसाइज आगे पीछे हो सकता है लेकिन यह है आपकी किताब में कहीं न कहीं तिक है इसलिए समझना है सब को पढ़ना है सब को बाद में किताब खोजोगे मिल जाएगा यह किताब में है तिक है सुनो कांसेप समझ लो कहरा कि ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दसमलों परसार अनौसानी अनावर्ती ह इनको हम इंगलिस में भी बताएंगे हमें क्या करना है ठीसे नंबर रिटेन करना है यहाँप लिखना है तीन ऐसे नंबर जिनके decimal expansion, तब समलों पर सार का मतलब होता बच्चों, decimal expansion, अनावसानी अनावर्ती बड़ी खतरनाक हिंदी है, non-terminating and non-repeating हो, समझ रहे हो ना, जब मैंने शुरू किया था, number system बताया था, बिटा, कि terminating number क्या होता है, non-terminating decimal expansion क्या होता है, बहुत अच्छे से पढ़ाया था, तब तो तुमको काजल याद आ रही थी, हाँ, तो कहां से आएगा, चलो देखो समझो, मनोच सिंग आ रहा समझ में न बच्चा, तो देखो, अगर हम under root 2, इसके decimal पर सार की बात करें, तो हमको भी पता है, तुमको भी पता है, 1.414, ऐसे something होता है, ये खतम नहीं होता है, ना तो खतम होता, ना ये रिपीट होता है, मैंने बहुत पहले पढ़ाया, अगर तुमने पढ़ा होगा, तो तुम्हें मालूम है, नहीं पढ़ाया, तो भगवान जाने, ये छटवी कलास है, अगर आपने इसके पहले की पांच कलास नहीं देखा है, तो आप देखो, डि लेंट हो जाने, तुमको तो हम फोड के बहार देंगे, तुमको नहीं मालू हमारे बड़े नालायक लड़के हैं, वहर समय फोन करते हैं, चलो, तो अगर हम अंडरूट तीन की बात करें तो इसका क्या होता है, थ्री पॉइंट, क्या होता भई, वन फोर वन संथिंग होता पाई ये ऐसी बीमारी है ना, बहुत बड़ी महामारी है, कोरोना की दादी है, ना तो रिपीट होगा ना खतम होगा, पाई कमान आप सभी जानते हो, पाई कमान कितना बोलते हैं, अरे ये पाई ये कमान है, दादा जो मैंने यहां रखा है, प्री पॉइंट वन फोर वन पाई वाला ही है, इस का वाला दिखो अभी हम इसको आपको निकाल के दिखा देंगे, अभी कहोग यह पता नहीं कहां से लिख दे रहे differentiation है, अभी मैं आपको इसको निकाल के दिखाओंगा कैसे आता है, देखो धयान दो, यह वन पॉइंट सेवन समथिंग आता है, देखो हो यह यह आता कैसे है मैं बताओं इसके बारे में क्या है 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 समझो इधर साइड में पेटा पवन यादो पढ़ लो तो अच्छी बात है इमानसु बर्मा ठीक है गुड इमनिंग देखो समझो पच्चों जैसे अगर मैं आपसे पूछ हूँ की चार कवर्गमूल क्या है अगर मैं तुम से पूछ हूँ की पच्चीस कवर्गमूल क्या होगा तो ललू-लाल बता देंगे 5 होगा लेकिन अगर मैं तुम से पूछ उऊं की बाईया दुविक कवर्गमूल कितना होगा तो तो तुम लटक जाओगे जुरा णाम जैसे है तपी तुम्हरे मूँ जे वो क्या करेंगे हम किरिया करेंगे देखो जो बहुत ज्यादा कमेंट कर रहे हैं इधर उदर कर ना उनको हम तुरंत भी बलाक करवा रहे हैं फिर उनका कमेंट नहीं आएगा बेटा इसलिए अगर पढ़ने आयो तो पढ़ लो पढ़न कुमार पढ़ डो हिंदी अंगलिस सब में बता रहे हैं बच्चा पढ़ना है तो पढ़ लो नहीं पढ़ना है तो जाओ कहीं कुछ और करो चलो समझो तो देखो दो का जो हम यहाँ पर वर्गमूल निकालते हैं बच्चों वो कैसे करते हैं कुछ ऐसे करते हैं हाँ पर समझो हमें क्या करना है दो का वर्गमूल निकालना है न दो का क्या करना है वर्गमूल निकालना है तो इसको कहां लिखेंगे भाईया यह लिखेंगे न क्या है यह दो तसमलों के बाद कितने अंक तक निकालना है तसमलों के बाद कितने अंक तक निकालना है इसको तुमें फालतु कुल हर जगा फसा दिया देखो चार अंक तक तो तीन अंक तक तो मैंने यहां लिखा है मानलो इसको मैं और जादा अंक तक निकालना चाहता हूं अब ध्यान से देखो, यह ऐसा मंतर है जिसमें सब कबर हो जाएगा, मतलब जो नंबर पूर्डवर्ग है उनका तो आएगा ही, जो पूर्डवर्ग नहीं है उनका भी आजाएगा, समझो, नंबर है दो, यहाँ पर दसमलो लगा के हमें जितने अंक तक निकालना है, देखो दो जोड़ा हो गया, तीन जोड़ा हो गया, चार जोड़ा हो गया, चलो पांच जोड़ा मैं, पांच अंक तक निकालूंगा, आप देखो गए, पांच अंक में भी यह खतम नहीं होने वाला है, मैं केमरा आपका थुड़ा इधर, मतलब साइड दिखा देता हूं, रूट 2 कमान जो तुम अभी तक रटे हो नाइंट एंट में बता जाता बैटा कि रूट 2 कमान 1.414 होता है और तुम इसको रट लेते हो ना कि यह होता है लेकिन यह आता कैसे मैं आपको यह दिखाने वाला हूं आप देखो कि कख्छा 9 या 10 में पेपर तक में दिया रहता है अंडरूट 3 कमान 1.7 होता है संथिंग होता है 1.4 रूट 2 कमान होता है रूट 5 कमान कुछ है इसे दिया रहता है लेकिन आता कैसे कहा से निकलता है पाइदा कहा निकलता है यह उल दिखा रहा हूं तुमें हैं हम अब इसमें कितनी बार जाएगा यह Caesarशार ना थोड़ा सा यहां एक आपको concept सीखना बच्चा कि अगर हम वन बार भाग ले जाएंगे तो हम यहां भी वन लिखेंगे ऊपर भी वन लिखेंगे ठीक है यह इसकी खासियत है लेकिन इसके नीचे भी वन लिखेंगे और यह पर एक ठी लंबा फ़लाइन खीचेंगे कुसो ना इतने मैं समझ में आ रहे ना बच्चा देखो अब यहां पर भी क्या करेंगे हम वन ही लिखेंगे लेकिन वन यहां पर कहां से आया यह इसका अपस में गुड़ा होता है वन वन जा वन यहां पर घटालो बच्चा कितना आ गया वन और यह जुड़ता है लेकिन एक कि रहाज रहो कि नहीं सभी देखो अब आगे चलो तो बच्छों ये तो हो गया अब हमें दसम्मलो के बाद वाला जोडा उतारना है कि दो का भाग उन में जाएगा नहीं एक जोड़ा उतारेंगे जीन होवाला है थीक है अब ये हैं दो ये है सो अब अगर आप तुम से पूछें कि बच्चा दो से सो में भाग कितनी बार जाएगा अब बताता क्यों नहीं इतना देर फे कमेंट किया जा रहा सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो लिख रहा है यार एक्स गेमिंग बेटा तुम्हारी जिंदेगी बिना एक गे होगे लाइफ टाइम इसलिए पढ़ लो पढ़ लो हाल तू कमेंट करने वाले पढ़ लो चलो देखो कि अधिके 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 बेटा तुमको तुम तुरंत बलाग कर देंगे निकल लो यहां बाग लो चलो अब समझो कितनी बार जाएगा मैंने पूछा कोई नालायक नहीं बताया लगे है चैटिंग करने में लाइफ के लिए इसलिए इनके चुनना करता है ने लाइफ करो लाइफ करो तो यह उसी में है, उतने में ही जिंदगी है, नाइन थे में है, कच्छा आठ में हैं अभी जिंदगी में है, जिंदगी में अफली मजा क्या है, पढ़ाय उड़ाइस कोई मतलब नहीं, समझो इदर, तो बच्चा क्या किया मैंने दसमलो के बाद का एक जोड़ा यहां उतारा तो उपर क्या किया दसमलो भी बढ़ाया फिक है उपर दसमलो भी बढ़ाया नीचे क्या किया एक जोड़ा उतारा अब कुछ बच्चे बोलने है पचास आएगा वो तो ठीक है जब सीधा सीधा भाग करते तो 50 आता अब यहां देखो अगर हम एक बार भाग ले जाएंगे बच्चा तो 11 आएगा यह भाग कुछ अलग तरह की है ठीक है अगर एक बार ले जाएंगे तो ऊपर भी एक लिखेंगे यहां भी एक लिखेंगे देखो समझो यह यहां भी एक लिखेंगे और यहां भी एक लिखेंगे और इसका ऐसे गुड़ा होता है यह समझते चलो एक बार ले जाने का मतलब है बच्चा यह कई साएगा दूई बार ले जाने का मतलब क्या पता है देखो बच्चा अगर दूई बार ले जाएंगे तो इसे बनेगा यह समझ लो प्यार से यह है भाग विद्धी से वर्गमूल इसमें तुम्हें पढ़ा रहें कि रूट दूई कमान जो 1.414 रटे हो यह तुम्हें मिलता कहां से आता कहां से मैं वो निकाल रहा हूं ठीक है समझ लो देखो तो इस तरह से अगर हम बात करें तो अनुभो के आधार और पर आप कर लोगे बच्चा यह 4 बार जाएगा कितनी बार जायेगा चार बार मनोच जीवम कुस्वाहां बहुत अच्छे बाई सीवम जी पेरी कुड़ चलिए तो कितनी बार जायेगा यह चार बार जाएगा तो बच्चों गटाने पर भी चार आएगा यह इधर जुड़ जायेगा चार चार आठ इधर थोड़ा दूर में लिखना याद रखना जोड़के यह नहीं गई सटाइद दिवाल में जगार अने देना चार चार आठ और यह दूर तो बच्चा अगर यह चार बार गया तो ऊपर देखो अगर गड़ित पढ़ना है तो जाना नहीं छोड़के यहां पर कोई नहीं दमेली दुलान नहीं आई गया जहां के लिए चल दिए पढ़ रहे हो ना पूरा कलाश देखो मजा आएगा समझ में आएगा मालो एक बार नहीं आया मैं फिर बताऊंगा आएगा पढ़ लिया दूसरा जोड़ा उतार लो फर से क्या करोगे दूसरा उतार लो तो दूसरा जोड़ा मैंने क्या किया यह प्र उतार लिया आगे समझो आप 30 अब बताओ किद्व और जायागा इसमें भाग कुई बता कितनी बार जाएगा वन बार ठीक है देखो बच्चा अगर हम दो बार ले जाए तो क्या होता सोचो अगर हम यहां पर भाग अलग तरह की जाती है अगर आप पढ़े हो तो समझोगे तो बच्चा अगर तुम एक बार ले जाओगे यहां पर तभी दाल गलने वाली है अगर दुए बार ले गए ना तो दाल गले की नहीं गड़बड़ा जाएगी तो वन बार जाएगा यह तो 281 इसमें न अब इसको घटा लो और बगल में जो जगा है वहां पर करें क्या है अब तो इसमें जगा नहीं है थोड़ा मुझे जगा करनी पड़ेगी सकेते में सम्धियान करना पड़ेगा नीचे दिखाऊंगा चाहे तुम मेरा कुछ अलगए चीज देख लो यहां पर जो प्रिक्रेट चीजे हैं लेकिन मुझे दिखाना पड़ेगा यह सवाल आच चलो देखो अठा दिया आप समझो इनको घटा अँनको जोड़ो तो यह एक एक दो हो जायागा थोड़ा छोटा लिखूंगा आप समझना यह हो जायगा यह दो हो जायगा पच्चा इनको घटा यह नो आएगा दस में से गया नो यह नो नो में से आट गया एक यह इसमें सुधार गया था यह हो गया 19 119 आएगा ना बहुत अच्छे चिराग बेरी गुड तो बच्चा नीचे आपको थोड़ा कम दिखरा होगा मैं थोड़ा कैमरा नीचे करके इसको आपको पूरा क्लियर करवा दूँगा आप मुझे बताओ यह कितना बार जाएगा भाईया कर भाई नीचे तक देख लो तुम चलो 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 सेटिंग कर दिया मैंने नीचे तक देख लो तुम चलो अब देखो यहां पर समझो यहां पर समझो देखो भाई यह जो आपका 119 आ गया ना यह 221 आया है अब इसमें भाग तो सिदा फिदा जाएगा नहीं तो हम एक काम करेंगे वो क्या है एक काम करेंगे उपर का देखो मैंने एक जोड़ा उतारा था यहाँ पे एक यहाँ पे दो जोड़ा मैंने उतार लिया है तो जो जो मैंने उतार लिया उसको चिन्धित कर देंगे यह मैंने उतार लिया यह उतार लिया अब हम उपर से तीसरा जोड़ा जीरो नीचे उतारेंगे तीसरा जोड़ा नीचे उतारेंगे तो ये जोड़ा मैंने क्या किया नीचे उतार लिया अच्छा अगर मैं ना उतारता वो जोड़ा तब क्या होता ना उतारता तो क्या होता भया ना उतारता तो ये 282 जो है अगर वन टाइम ले जाता न तो 2831 हो जाता कितना हो जाता 2831 बहुत जादा हो जाता अब कितनी बार जाएगा सोचो ज़रा इसको थोड़ा पास में लिख लो का है इनके बीच में इतनी दूरी रहे चलो कोई बताएगा यूटूब यूवस चार बता रहे राहूल यादो चार बता रहे और कोई ठीक है बच्चो देखो चार बार जाएगा अब मैं नहीं बताऊंगा क्यों जाएगा क्योंकि मैं कई बार बता दिया तुम सुन नहीं रहे हो चार बार जाएगा तो ये चार चोग 16 अच्छा हासिल आया एक चार दूना आठ एक नौ चार अठे बतीस हासिल तीन चार दूना आठ तीन ग्यारा ये इतना हो जाएगा घटालो इसको जोरब बताओ तस में से छे गया चार नो में से नो गया जीरो आठ में से दो गया छे बस हो गया छे सो चार आया बच्चा इनको जोड़ लो चार चार आठ उड़ा इदर जगा छोड़की लिखेंगे और ये दो ये आठ और ये दो इतने में किसी को कोई दिक्कत नहीं न बच्चा तो भईया जो मैं चार बार ले गया था ये चार उपर भी तो लिखा जाएगा जेखो तुम्हे कुछ समझ हो मज में आ रहा कि नहीं ये बेटा अंडर रूट दो कमान निकाल रहा हूं मैं कैसे होता दसमलों में ये इतनी जो यहाँ पर जहाई हो रही ना इसी लिए हो रही है, Pak जो तुम्हे याद कर वा जाता ना याद कर ले, बिटा privat do कमान 1.414 ऊता है याद कर ले किताब मों मिल जाता है ना लेकिन आता कैसे है इसी में से जनम लेता है हो याद कर लो यहां से मतलब समझ लो जो उपर से एक जोड़ा और उताल लो अब बताओ ये कितनी बार जाएगा कोई सोच के बताए मुझे कितनी बार जाएगा भाई राहुल पांडे चलो बताओ कितनी बार जाएगा विजय मिस्रा अच्छा देखो ये कितना है साथ हजार चार सो और ये कितना है 2828 तो भाईया ये 2828 है मतलब 2828 है अगर हम वन बार ले जाएंगे तो 28281 आएगा एक बार ले जाने पर 28281 आएगा ना एक बार ले जाने का मतलब ऐसा इस्ट्रेक्चर बनेगा लेकिन ये 28000 के लगभग आएगा वो 6000 है तो फिर क्यों ना हम दो बार ट्राई करें क्यों ना दो बार ट्राई करें क्योंकि वन टाईम में बहुत कमा रहा है तो दो बार अगर हम ले जाएंगे देखो बच्चा दूब दूना ये 4, 2,8,16, 13, 1,2,2,4,15, 2,8,18, 18, 1,2,2,4,15 देखो बच्चा दूवी बार ले जाने पर ये 56,564 हा रहा है मतलब सही setting हो रही है तो इजो बार जाएगा तो दूवी बार जाएगा 56,564 हाएगा बच्चा कि यहां से एक बात आपको और समझ में आई होगी कि अभी इनको घटाओगे फिर कुछ आएगा फिर कुछ आएगा मतलब यह कभी खतम नहीं होने वाला है जैसे हम लोगों की पीड़ियां चली आई ना कि भाई सरकारी नोकरी चाहिए बस जब अंग्रेज आये थे ना उन्होंने देश को गुलाम बनाया सबको नोकर बनाया पूरे देश के लोगों को लोगों के मन में आया कि नहीं नोकरी करनी चाहिए अब लोगों के दिमाग में वही गुलामी बैठी है आज भी सरकारी नोकरी चाहिए लोग लड़की की साधी सरकारी नोखरी वाला हो चाहें गोबरे भरता हो मतलब किसी सरकारी आफिस में लेकिन तो लाखो का काम करता उससे नहीं पर इसमान स्रीक्ता को बदली चेंज करिए कुछ भी करिए सरकार को गाली मत दीजिए को गे मोधी बक्त हैं का नहीं हम भी रोधी हैं लेकिन अपना कुछ करिए हमारा यह मानना है समझ रहो ना यह उत्तर हो गया आपका ये क्या हो गया आपका उत्तर हो गया क्योंकि ये आने वाला है मतलब खतम होने वाला है नहीं ये खतम होने वाला है नहीं ये अभी ऐसे आता जायेगा आता जायेगा आता जायेगा कभी खतम नहीं होगा तो बच्चा इसके आगे एक थे आउर लिखलों में मिल गया दो तो ऐसे इसलिए इसको डाट-डाट कर दिये थे मतलब यहाँ पर तुम्हें एक चीज देखो क्या कोई गिंती बार-बार रिपीट हो रही है बोलो हाँ या नहीं क्या कोई गिंती यहाँ पर बार-बार रिपीट हो रही है कोई नहीं दिख रही ना मतलब देखो फोर आया है लेकिन बीच में वण आया है फिर फोर आया फिर टू आया फिर कुछ और आयगा फिर कुछ और आयगा मतलब रिपीट नहीं हो रहा है किसमें कोई उमीद है कि कभी खतम होके 0 हो जायेगा नाई कभी नियोगर कियो कि अपर से जीरो बार बार उतारी सकते दिले चेंडrü नहीं होगा तो आज मैंने तुम्हें बताया कि किस तरह से अंडरूट दो का मान निकलता है तब को समझ में आया जल्दी से इस कलास को तुरंद लाइक करो फिर देर ना करो ऐसे मज़ा नहीं आएगी हाँ जल्दी करो भाई तुरंद फटा फट लाइक करो जल्दी से सभी साथी इस सेशन को तुरंद लाइक करिए उसके बाद फिर हम आगे बढ़ें बहुत जल्दी करिए चलो बेरी गूड बेरी गूड बहुत अच्छे तेको सभी बच्चे जो नहीं कमेंट कर पा रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं कि रहे सब्सक्राइब करें मुझे पता है क्योंकि मैंने विश्वार करने मैं इसको मिटाऊंगा जल्दी करो मैं इसको ला रहा हूं आपके लिए भी गो के रेडी करके चलो अब एक बात बताओ क्या इसी तरह से आप तीन का निकाल लोगे की नहीं अंडरूर तीन कमान निकाल लोगे इस तरह से सभी निकाल लोगे ना फाई का निकाल लोगे की नहीं सभी बोलो हाय नहीं यह सभी बच्चे बोलो अरबिंद निकाल लोगे ना रभी राज सुरेंद सिंग सेलेथ राज नूब नूब नाम है इनका यन डबलू डबलू नहीं है दादा यन डबलू भी नूर लिख लेती तुम तब भी अच्छा लगता है यतिहासिक नाम है अब नूब लगा लिया ऐसे से नाम भी आ रहे है ने ने ब्रांड के कोई पंकज रखता है तो उसका बैया रंकज रख लेता है मतलब जिसका कोई मतलब भी न रहे बेटर नीचे उपर सब दिखाई दे रहा है उसके नीचे कुछ था ही नहीं जहां तक दिख रहा था वहीं तक था जहां तक दिख रहा था वहीं तक था उसके नीचे कुछ नहीं था तो आप लोग अब मुझे पता है कि अंडरूर तीन कभी इसी तरह से निकाल लोगे तो बच्चों ये आब का जो question है न exercise 1.3 का question number काउन सा था भाई सतमा सतमा खतम होता है देखो पच्चमा कल मैंने बताया था कुछ लोग confused थे तो मैं फिर से बताऊं क्या सिर्फ भाग करना है बस बहुत लंबा सा भाग जाता है कर लोगे न सभी कल मैंने लगाया था इसमें जगा नहीं है बोर्ड थोड़ा छोटा पड़ जाता है फिर आप लोग कहोगे फिर गलत होने लगता है ये इतना था कितना था एक बटा सत्रा ना भाई देखो यहां पे ज़्यादा इस पे तो है नहीं और ये बहुत लंबी भाग जाती है सोला सत्रा गिंती में जाती है ये सोला सत्रा गिंती में जाती है तो बहुत बड़ा हो जाता है बोर्ड में आता नहीं कर लोगे न इसको भाग करना है भाग करके लिख देना 16 अंग तक जाएगा बस 16-17 अंग तक जाएगा बबुवन बुज्वल बनवारी आर्ट मैंने आपका चैनल आज ही जॉइन किया है पहले की कलास देखने के बाद लाइब कलास देख पाऊंगा बबुवन जी बिल्कुल देख पाऊंगे बच्चा क्या नाम है तुम्हारा आर्ट अजीब टाइब का नाम है बई जाओ चलो ठीक है बनवारी चैनल की प्लेलिस्ट में है जो पहले 5 कलास वी उससे देख लेना तो इसको मैं छोटा करता हूं उपर करता हूं उसके बाद फिर आगे बात करता हूं नेक्स्ट कुश्चन के बारे में आज आपका 1.3 खतम हो जाएगा एक्सरसाइज 1.3 इंडिंग होने वाला बहिया हाँ बच्चा चलो सभी बच्चे कांपी किताब लिये हो की नहीं देखो यार किताब लेके पढ़ा करो खाली हाथ तमासा नहीं देखा करो जलो मताई नंबर कर लोगे कि देखो यार कुजिशन मिटाना पड़ता है यहां पर और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है तो थोड़ा टाइम आपको मेनेज करना पड़ेगा क्योंकि आफ लाइन कलासे पढ़ रहे है और लाइब इसमें जो मज़ा है ना वह ऐसे मज़ा कहा है देखो बच्चा आठवा में कह रहा है कि पर्मिय संख्याओं पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा के बीच कि तीन अलग अलग पर्मिय संख्याओं लिखिए अलग अलग तीन पर्मिय संख्याओं पूछ रहा है किसके किसके देखो कुष्टन देखो यहां पर समझो तो question समझो भाया question number 8 5 बटा 7 और 9 बटा 11 5 बटा 7 और 9 बटा 11 इनके बीच की 3 पर्मिय संख्या है पूछ रहा है अलग अलग 3 पर्मिय संख्या है तो बच्चा जो 5 बटा 7 है इसको तुम भाग करो पहले मुझे बताओ कितना आएगा स्याम सुंदर सिंग भाग करके देखो बच्चा तो इसको भाग करोगे तो इतना लगबग आएगा जो की बार बार रिपीट होगा अब भाग करके देखो 5 में 7 से अब तुम भाग करना जानते हो इतने बड़े ललू लाल नहीं हो कि तुम को यह भी बता हुआ पांच में 7 का भाग कैसे करते हैं तुम करके देख लो इतना लगबग आएगा ना प्रिया पटेल आरा समझ में अरुन मिस्रा चलो फटा फट लिखे जाओ भाई देखो क्वाल्टी बिल्कुल एचिटी में दिख रहा है ना चलो यह जो छोटके लल्लू है यह कितना आएंगे भाईया 0.81 लगबग आएंगे इनके उपर बार सबके चुर्की में बार जम गया है बड़े हो गए सब कह रहा है कि इन दोनों के बीच में कोई तीन पर्मिय संख्या लिखिए कितना लिखना है तीन पर्मिय संख्या लिखना है तो बच्चा अगर तुम एक चीज देखो यहाँ पर ध्यान से वह का है देखो तो अगर हम इसमें इनके सारे नंबर छोड़ने किनारे वाले तो यह हमें मिलता है 0.71 अगर वईस से देखें तो 71 पाइसा है यह 81 पाइसा है मोटा मोटा तो पहिया हो अगर हम इसके नीचे बात करें तो 0.71 के बाद 2 भी तो होगा हां फॉर तुड़ डाट डाट जो भी 0.7342 डाट डाट जीरो पॉएंट सेवन 544टुडट डाट डाट और हैसे करके जब यह आगे बढ़ता जाएगा एक एक बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा तो बच्चा नीचे जब बढ़ोगे नीचे बढ़ते आओगे तो एक समय आएगा जब 0.81 और ये 42 डाट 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 आएगा की नहीं कि कब भूलो आएगा की नहीं दोलो यस रोगा कि कमभी तुमारा नाम बढ़ा कठीनह मैं नहीं आफी चाहता हूं में आएगा न कि एं 27 के भीच में इन दोनों के बीच में तीन अलग मे ससा है लिखिये तीन अलग अलग परमिय नहीं आपरमिय संख्याएं लिखें इरेफनल नंबर रेफनल होता तो हम आरामसे कर लेते हां तो बच्चा तीन अलग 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 इरेफनल नंबर तुम इसको लिख दो तीन यह लो हो गया चलो यह तीन अलग अलग इरेफनल नंबर हो गया समझ गये ना एक चीज और भी यहाँ पर याद रखना कि किनी भी दो रेफनल नंबर के बीच में अनन्त इरेफनल नंबर होते हैं यह क्या मैं इसकी कोई गारंटी ने लेता हम किनी भी दो परमिय संक्याओं के बीच में अनन्त परमिय संक्याओं होती हैं इसकी गारंटी है यानि दो रेफनल नंबर के बीच में इनफाइनाइट रेफनल नंबर होते हैं कितने होते हैं इनफाइनाइट होते हैं अनन्त होते हैं सबको समझ में आ रहा है ना हिमानसु जी आ रहा है समझ में राजेस राजू इर्फान साकेत मनोच सबको समझ में आ रहा ना बच्चा आ रहा ना बाबू चलो लिख लो तो यह आपका question number 8 हो गया exercise 1.3 question number 9 देखो exercise 1.3 का question number 9 देखो जो सिर्फ comment के पीछे पढ़े हैं बच्चा हम comment नहीं पढ़ेंगे इस बात को तुम अपने दिमाग में बसा लो क्योंकि अगर तुम्हें पढ़ना है तो comment से कोई मतलब नहीं होना चाहिए नहीं पढ़ना है तो जाओ भाड में हाँ समझ गए ना भई मोटा मोटा हमारा यहीं जबाव है अगर पढ़ना है तो कापी किताब ले करके साम को साथ बजे हमारे साथ लाइप जुड़ो अपसे पहले कलास को लाइक करो और दोस्तों में सेयर करो आपके घर में जितना मोबाइल फोन है कंप्यूटर लेपटाप जिसमें जिसमें भी चल सकता है सब में वीडियो को चला पाओगी तो नौ नंबर कुईश्चन देखो कुईश्चन नंबर 9 किताब लिए हो ना सभी अचा एक नया कमेंट करके बताओ जो बच्चे किताब लिए है वो पी लिखे कमेंट करें पी मतलब परजेंट बुक और जो नहीं लिए ना वह ए जो जो बुक लिए है पी हो मैं हर दिन पूछता हूँ हमारी कोशिस है तुम हर एक कोई किताब लेखे आओ तेली किताब लेखे आओ बिना किताब के नहीं देखो क्विश्चन नंबर नाइन जिनके किताब नहीं है वह इसे चाटा गटा इसे देखेंगे उनको कुछ समझ में नहीं आएगा जिनके पास किताब है उनकी तो समझ में हरा होगा इसका मतलब मेरी आवाज सुन पा रहे हो अनुराधा ठीक है कमेंट आ रहा है कृष्णा मिस लवर अर्पित यादो अनुप मिसरा पुस्पा राहूल सभी बहुत अच्छे बच्चे हमारे इतने सुन्दर बच्चे हमारे है ना इतने अच्छे ना कि पढ़ें भले ना ले संख्याएं आ पर मिये हैं नाइन नंबर कुष्चन एक बार फिर से पढ़ो एकसर साइज 1.3 एकसर साइज 1.3 रक्षा 9 के एंसी आरे टी गडित पुष्चन नंबर 9 एक बार फिर से पढ़ो तेरा बताईए कि निम्न लिखित संख्याओं में से कौन-कौन संख्याएं पर इसको तुम सभी बताओगे जो ना बताएगा उसको पटक पटक मारेंगे आज इतना जान लो क्योंकि तुम लोगों को मैं इतना पढ़ाया हूँ ना इतना अगर किसी बर्धा को पढ़ाता बहल बुद्धि को वह भी गड़िश सीख जाता हां चलो बताओ अंडरूट 3 य वह आर लिखके कमेंट करें और जो जो कह रहें कि यह इरेशनल है वह आई लिखें चलो जल्दी बताओ पिया बाबू नंबर चलदा ना इसक्रीन पर नोट कर लो संपर कर ले ना बता दिया जाएगा जो भी कहना चाहते हो देखो बच्चा यह अंडरूट 23 है ना यह 23 बड़ा खतरनाक नंबर है इसकी किसी के साथ सेटिंग नहीं होती है यह क्या है एक प्राइम नंबर है ना एक अभाज्य संख्या है इसका कोई भी मतलब अपना और एक वण है जो सारवज मिपर्धान है वाकिए इन दोनों को छोड़के किसी से सेटिंग नहीं होती है मतलब किसी से इसका क्या है मतलब इसका कोई और गुड़न खंड नहीं है समानो गडित कि भासा में अब मैं सेटिंग का मतलब वो बता रहा हूं यह निए जि कीसके जुद फैक्टर होंगे ओन होंगी होंगे तो वो संख्या है जिनके फुद और वन के सिवा कोई दूसारे फैक्टर नह नद रोतीत हैं अबाज्जे और वाध्य होती यह क्या है ए f नंबर है यह इसंख्या यह नहीं है तु लिखो कि यह आप अर्मिय चल्दी-चल्ड करो भी सबजी लाने बिजाना है अभी सब्सक्रीब लाने जाना है खाना भी बनाना है आभी लोग बनाएंगे तो लोग को लग कुछ चीज देना पुड़ेगा अब तब को मैं बहुत बार पढ़ाया हूं बाबु जैसे दो का वर्ग चार होता है थीन का वर्ग सोता च्छेका 679 च्छेक्त500 किसी का वर्ग होता है तो कि से बाएं है बहुत अच्चे बच्चे बेरी गुट अनमोल ऽंकेत कुमार ठीक है बिट्चा बहुत अच्छे तो 225 किसका वर्ग है बाई 225 किसका वर्ग है तेखो कोई बता रहे हैं पटा पट बताओ तूरंत बताओ देर ना करो पंदरा का है न पंदरा पंदरा में 225 तो ललू लाल अगर 15 का है तो 15 तो रिफनल नमबर है क्योंकि इसको ऐसे लिख सकते हो जो कि equal है पी यह पान क्योंकि equal क्या है यह यह परमिये है क्या है यह परमिये है कोनो 25 बता रहा है अरे गधे अगर यह 15 का होगा तो 15 का 15 में गुड़ा करने पर आ जाएगा ना चलो देखो 15 पच्चे अब कर दो मुझे तो गुरुजी पहाड़ वह नहीं आता है पहाड़ नहीं आता ना तो तुम्हें मैं क्या बताऊंग पहाड़ा तो याद कर लो 15 पच्चे 75 हांसी लाया साथ और पंदरा एककम पंदरा पंदरा साथ फंदरा पांच बैस 22225 कि इतने का है 15 का है 15 का है तो बच्चों इस तरह से अगर यह पंदरा आ गया इसका वर्गमूल तो यह क्या है परमिय है रिपनल है लेकिन कुछ लोग सोच रहे होंगे गुरुजी यह के तो तू पंदरा निकाल दिया ठेक का है नहीं निकाला ऐसे का दुस्मनी रही पच्चवा द और गमूल पूल संख्या नहीं मिलती समझ रहे हो ना रभी किसन जूट कौन बोल रहा है तुम पढ़ाई करने नहीं आया तुम तो अपने जिन्दगी से जूट बोल रहे हो है दूसरे कि तो बात छोड़ दो चलो बच्चा अगला बताओ जिरो पॉइंट तीन साथ नो च्हा यह रेफनल है कि ई रेफनल है बताओ कुकबित मीना एंजल तब ही बताओ है और रहा रहा आप लोग पोसिज करोगे तो मैंतिमेटिक से बहुत आसान है जो पच्चे गड़ित में कमजोर हैं, वो PBR study app download करके zero level से पढ़ सकते हैं, उनका सब कुछ clear हो जाएगा, और जो कमजोर नहीं है थोड़ा ताकतवर हैं, ताकतवर मतलब यह नहीं कि तुम मोटे हटे तगड़े हो तो तुमको मैथ आएगी, अरे भाई जो पढ़ेगा दिमा तो वो तुम्हारा सौभाग होगा जब अलग टाइम पर देखोगी, देखो, यह क्या है, रिफनल है कि ए रिफनल है, बच्चा यहां पर तुम्हें एक चीज देखना है, लाश्ट में तुम्हें का देखना है, लाश्ट में यह ऐसे नहीं होना चाहिए, 0.3796 से डाट डा है, इसका मतलब यह खतम नहीं है, इसका कोई अंत नहीं है, तो यह क्या हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, यह रिफनल हो जाएगा यह, लेकिन इसका देखो लिमिट है, इसके आगे कुछ नहीं है, तो भाईया, इसके आगे कुछ नहीं है, बाच्चा, बाच्चा, तो य क्यों इसमझ में आया ना तो यह क्या है एक रिफणल नंबर है यह परमिय संख्याय बोलोगे क्या यह परमिय लेकिन इसमें का जो अगला है वो अपरमिय है चौथा और पाचमा दोनों अपरमिये हैं अगर इसके आगे डाट डाट लगे तो क्या होगा तो वह अपरमिये होगा ठीक है बेटा कुस वाहा तुम पढ़ लो तो अच्छी बात है नहीं तुम्हारे नाम जैसा है ना वैसे तुम्हारा करम भी हो जाएगा फिर क्या करोगे आगे तो बच्चों आपका एक्सरसाइज 1.3 आज खतम होता है कल आपका एक नया चैप्टर होगा 1.4 कल पढ़ेंगे 1.4 अभ्यास कल पढ़ेंगे इसको नेंच्ठ डे कक्षा नौकी एन्सी आडिटी मैथ्स की लाइब आप देख रहहें विल्पल फ्री जितने भी नए चात्र आए है चैठनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें जैसे ही सब्सक्राइब करेंगे तुरंत क्या मिलेगा सब्सक्राइब करते ही आपको तुरंट चैनल के सारी जितने वीडियोज है मिल जाएंगे और आप अराम से पढ़पा होगे ताइम याद रखो सामको साथ बजे से रात के आठ बजे तक एक बात और बता दें जो भी छातर कलास की लिंक पाना चाहते हैं वो PVR Study का Telegram चैनल जोईन कर ले मतलब जैसे तुम WhatsApp चलाते हो न बच्चा WhatsApp की तरह ही Telegram है WhatsApp की तरह क्या है Telegram एक अप्लिकेशन है अगर नहीं रखे हो तो डाउनलोड कर लो Google Play Store से जैसे ही इसे तुम डाउनलोड करोगे अपनी फोन में न WhatsApp की तरह अपना अकाउंट बनाओगे जब सब बन जाएगा तो उस पर PVR Study लिखके सर्च करना जैसे ही सर्च करोगे तुम्हें PVR Study चैनल मिल जाएगा और जोईन कर लेना टेलीगराम में पीछे की सारी कला से बेजी गई है वीडिया फाइल नोड सारी कला सारी सूचना आपको टेलीगराम चैनल पे दी जाती है थीक है तो सभी छात्र टेलीगराम चैनल को जरूर जॉइन कर लो हां ठीक ना भाया समझ गए इसके अलावा आप हमें Instagram पे भी following करना Instagram पर अभी तुरन शाम कर लेना links description में भी दी गई है Chronicles Link description में भी दी गई है मैं जरो जाय सब्सक्राइब अल्षै नहीं हो रही है कि रेगुलर मिल जाएगा कि उस वहां बेटा तुम्हें मैं बलाक कर दे रहा हूं तुम जाओ आपका एक लाइब होगा या एक वीडियो मिलेगा कुछ ना कुछ कर दोगा रात नों बजए आप आना सभी और का था कि अ कि आ अ कि अ कि अ कि अ है आ कि अ अ कि आ अ है इस अ है अ है आ